प्रांस्मिसिविलिटी आफ फोर्स तो दिखते हैं कि यह लॉउ क्या कहलता है एकॉर्डिंग तो दिश्लोव देच्ट अफ रस्ट और मोशन अफ रिजिट बोडी इच अनल्टरि इफ वपोस एक्टिंग on a body is replaced by another force of the same magnitude and direction but acting anywhere on the body along the line of action of the replaced force इसको हम डियाग्राम दोरा समझते हैं सब्पोज यह a rigid body है ओके यह motion में है ओके यह motion में है इस पे हम force लगा रहा है एक point पे force लगा रहा है यह force का line of action होगा same body को हम यहाँ पर represent कर रहा है same body पे अगर हम यहाँ force लगा है लेकिनों force क्या हो same line of action में हो और magnitude भी same होना चाहिए क्या-क्या same line of action line of action same magnitude magnitude same magnitude होना चाहिए force का और force same line of action होना चाहिए यह जो line of action है यह सेम होना चाहिए same magnitude होना चाहिए force का और same direction होना चाहिए तो यह जो rigid body है इसके motion पे कोई effect नहीं होगा इसका motion जो है वहीं रहेगा कोई effect में होगा इसी को हम लोग law of transmemibility of force करते हैं ओके एक बार और बता दे रहा हूं सपोज यह rigid body है इस पे हम कहीं force लगा रहे हैं ओके यह force हम लगा रहे हैं यह force का line of action हुआ अगर उसी rigid body पे यह rigid body same है अगर हम कहीं दूसरे जगह पे हम force लगाएं उसे line of action में of same magnitude and same direction तो जो rigid body का state है या वो motion में है या रेस्ट में है उस पे कोई difference नहीं होगा वो जो उसका state है वो unaltered means change नहीं होगा इसी को हमनों क्या बोलते है law of transmability of force ओके इस वीडियो में इतना ही अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो please like करें comment करें share करें और learn with अबसे channel को subscribe करें